हनुमान शाबर मंत्र नाभि ठीक करने का मंत्र अत्यधिक शक्तिशाली व बहुत जल्द ही परिणामदायक होता है। मंत्रों की महत्ता के बारे में तो आप जानते ही हैं। हर बिगड़े काम को बनाने के लिए मंत्र मौजूद है। आज हम आपको हनुमान शाबर मंत्र के बारे में बताएंगे। नाभि ठीक करने का मंत्र है। जानिए हनुमान शाबर मंत्र क्या है, उसकी महत्ता क्या है और उनका उच्चारण कैसे किया जाता है। किसी को भी वश में कर सकता है ये हनुमान शाबर मंत्र। नाभि यानी नाभि चक्र आपके शरीर के एक महत्वपूर्ण ऊर्जा केंद्र है। क्या चक्र के लिए एक मंत्र जाप करने से आपको शांति और सुकून का अनुभव हो सकता है। तांबे के छल्ले पहनने के साथ ये मंत्र और भी फायदा करेंगे। मंत्रा को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताया गया है। शाबर मंत्र अत्यधिक शक्तिशाली होते हैं और बहुत जल्द ही परिणाम लाते हैं। ऐसा माना जाता है कि शाबर मंत्र गुरु गोरखनाथ जी और नवनाथ चौरासी सिद्धों ने लिखे थे। यह मंत्र आमतौर पर ग्रामीण भारतीय भाषाओं में है, लेकिन ये बात भी सच है कि इन मंत्रों को सबसे पहले गुरु गोरखनाथ जी ने लिखा था। हनुमान शाबर मंत्र एक तरह का वशीकरण मंत्र होता है। शाबर मंत्रों से किसी भी व्यक्ति को उन्हें उपयोग में लेने से पहले सिद्धि हासिल करने के जरूरत नहीं होती है, क्योंकि वे पहले से ही सिद्ध मंत्र हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को नाभि ठीक करने का जो मंत्र बताऊंगी वह एक प्रकार का शाबर मंत्र है। इस मंत्र जाप से नाभि खिसकने की परेशानी हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। सभी शाबर वशीकरण मंत्र अपने सपनों को पूरा करने के लिए या किसी उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए सीधे किसी पर नियंत्रण रखने के उपयोग में लाए जाते हैं। शाबर वशीकरण मंत्र विशेषज्ञ अपनी इच्छा के अनुसार आपके लिए शाबर मंत्र प्रदान कर सकता है। हनुमान मंत्र और शाबर मंत्र दोनों का ही प्रयोग वशीकरण के लिए किया जाता है। हनुमान मंत्र और शाबर मंत्र दोनों ही बहुत शक्तिशाली है। दोनों मंत्रों में केवल एक ही अंतर है कि हनुमान मंत्र साधने के लिए सिद्धि करना जरूरी है, पर शाबर वशीकरण मंत्र के लिए सिद्धि करना जरूरी नहीं है। यह मंत्र है जिसकी सहायता से नाभि को अपनी जगह वापस लाया जा सकता है, लेकिन यह मंत्र तभी काम करेगा जब आप इस मंत्र को सिद्ध कर लेंगे। इसलिए आइए हम यहाँ पर आप लोगों को इस मंत्र को सिद्ध करने की विधि भी बताएंगे। हनुमान जी भगवान शिव का अवतार है। भगवान हनुमान के रूप में तेजी है, जैसी तेजी हमारे मन में होती है, क्योंकि उनकी गति वायु देव की तरह है। भगवान हनुमान का अपनी इंद्रियों पर पूरा नियंत्रण है, जैसे वायु देव का। भगवान हनुमान बंदरों की सेना के महानायक हैं। वे भगवान राम के दूत के रूप में विख्यात हैं। वे अतुलनीय शक्ति का भंडार है। वे राक्षसों की ताकतों का नाश करते हैं और सभी खतरों से मुक्त करवाते हैं।
शाबर हनुमान मंत्र दुश्मनों के द्वारा फैलाई गई नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने की क्षमता रखता है। हनुमान शाबर मंत्र इस प्रकार है। हनुमान जाग किलकारी मार तू हुंकारे राम काज सवारे और सिंदूर सीता मैया का तू प्रहरी राम द्वारे डॉट में बुलाऊं तू अब आ राम गीत तू गाता आ नहीं आए तो हनुमाना श्री राम जी और सीता मैया की दुहाई शब्द सांचा पिंड कांचा। फुरो मंत्र ईश्वरोवाचा। मंत्रा को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताया गया है। नाभि चक्र का मंत्र रम है। इस मंत्र के नियमित कुछ देर तक अभ्यास करने से भी नाभि चक्र संतुलित होता है तथा पेट से संबंधित बीमारियों से मुक्ति तथा पीड़ा से आराम मिलता है। दूसरा मंत्र हाँ हनुमंते नम। तीसरा मंत्र हनुमंजनी सुनो वायुपुत्र महाबल। अकस्मादाक्तोत्पांत नाशाशु नमोस्तुते। चौथा मंत्र उ हाँ हनुमते रुद्रात्मकाय हुं फट। पांचवा मंत्र उ नमो हनुमते आवेशाय आवेशाय स्वाहा। पंचमुखी हनुमान जी का मंत्र उ नमो हनुमते रुद्रावताराय सर्वशत्रु संहारणाय सर्वरोग हराय सर्ववशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। क्यों लिया पंचमुखी हनुमान जी का रूप? जब राम और रावण की सेना में युद्ध चल रहा था और रावण अपने पराजय के समीप था, तब उसने अपने मायावी भाई अहिरावण को बुलाया जो मां भवानी का परम भक्त था। इसे तंत्र का अच्छा ज्ञान था। उसने अपनी माया से वानर सेना को निद्रा में डाल दिया तथा राम और लक्ष्मण का अपहरण कर उनकी बलि देने के लिए पाताल लोक ले गया। कुछ घंटे बाद जब माया का प्रभाव कम हुआ तब विभीषण ने यह पहचान लिया कि ये काम अहिरावण का है। इसके बाद हनुमान जी पाताल लोक गए जहां उन्हें श्री राम और लक्ष्मण मिले। वहां पांच दीपक उन्हें पांच जगह पर पांच दिशाओं में मिले जिसे अहिरावण ने मां भवानी के लिए जलाए थे। इन पांचों दीपों को एक साथ बुझाने पर ही अहिरावण मर सकता था, इसीलिए हनुमान जी ने पंचमुखी रूप धरा। इसमें उत्तर दिशा में वराह मुख, दक्षिण दिशा में नरसिंह मुख, पश्चिम में गरुड़ मुख, आकाश की तरफ हयग्रीव मुख एवं पूर्व दिशा में हनुमान मुख। इस रूप में उन्होंने पांचों दीप बुझाए तथा अहिरावण का वध कर राम लक्ष्मण को मुक्त कराया। छह मंत्र ओम गुरुजी को आदेश, गुरुजी को प्रणाम, धरती माता धरती पिता, धरती धरे ना धीर बाजे श्रृंगी बाजे तुरतुरी आया गोरखनाथ मीन का पुत मुंज का छड़ा लोहे का कड़ा हमारी पीठ पीछे यति हनुमंत खड़ा। शब्द सांचा पिंड काचा स्फुरो मंत्र ईश्वरो वाचा। सातवां मंत्र बिस्तर के आसपास, हवेली के आसपास, छप्पन सौ यादव, लंकासी कोट, समुद्रसी खाई, राजा रामचंद्र की दुहाई। साबर अढ़ाइया मंत्र। नमो आदेश गुरु को सोने का कड़ा, तांबे का कड़ा हनुमान वनगारे सजे मोढ़े आन खड़ा। नमो बजर का कोठा, जिस पर पिंड हमारा पेठा, ईश्वर कुंजी ब्रह्मा का ताला, हमारे आठों आमों का जति हनुमंत रखवाला। श्री हनुमान मंत्र जंजीरा। हनुमान पहलवान पहलवान, बरस बारह का जबान, हाथ में लड्डू मुख में पान, खेल खेल गढ़ लंका के चौगान। अंजनी का पूत राम का दूत, छिन में कीलो, नौ खंड का भूत, जाग जाग हनुमान हनुमान। हुंकाला ताती लोहा लंकाला, शीश जटा, डग डेरू उमर गाजे, वज्र की कोठरी ब्रज का ताला। आगे अर्जुन पीछे भीम, चोर नार चंपे ने सीन, अजरा झरे भरिया भरे ई घट। पिंड की रक्षा राजा रामचंद्र जी लक्ष्मण कुंवर हनुमान हनुमान करें। वैदिक, पौराणिक एवं तांत्रिक मंत्रों के समान शाबर मंत्र भी अनादि और अचूक है। सभी मंत्रों के प्रवर्तक मूल रूप से भगवान शंकर ही हैं, परंतु शाबर मंत्रों के प्रवर्तक भगवान शंकर प्रत्यक्षतया नहीं है। इन मंत्रों के प्रवर्तक शिव भक्त गुरु गोरखनाथ तथा गुरु मत्स्येंद्र नाथ को माना जाता है। आओ जानते हैं हनुमान जी के ऐसे दो साबर मंत्र जिन्हें सिद्ध करने के बाद कोई भी आपका बाल भी बाका नहीं कर सकता। श्री राम भक्त हनुमान जी के कुछ महत्वपूर्ण मंत्र सभी प्रकार के कष्ट का निवारण करते हैं। मंत्र श्री हनुमान मूल मंत्र ह्रा ह्री ह्रम ह्रै ह्रो ह्र। द्वादशाक्षर हनुमान मंत्र हाँ हनुमते रुद्रात्मकाय हुम फट। फल से इस मंत्र के बारे शास्त्रों में वर्णित है कि यह मंत्र स्वतंत्र शिवजी ने श्री कृष्ण को बताया और श्री कृष्ण ने यह मंत्र अर्जुन को सिद्ध करवाया था, जिसे अर्जुन ने चराचर जगत को जीत लिया था। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार हनुमान जी का नाम लेने से भूत प्रेत आदि सभी बाधाएं दूर हो जाती है। यदि आप भी ऐसी ही किसी बाधा से पीड़ित हैं तो नीचे लिखे हनुमान मंत्र से इस समस्या का हल संभव है। यदि इस मंत्र का जप विधि विधान से किया जाए तो कुछ ही समय में ऊपरी बाधा का निवारण हो सकता है। यह हनुमान मंत्र इस प्रकार है। मंत्र हनुमंजनी सुनो वायुपुत्र महाबल, अकस्मादाक्तोत्पांत नाशाशु नमोस्तुते। हिंदू धर्म शास्त्रों श्री हनुमान की इसी शक्ति और महिमा का गान करते हुए उनको शक्ति स्वरूपा माता सीता के शोक का नाश करने वाले देवता बताकर जानकी शोक नाशन कहकर पुकारा गया है। संकेत है कि श्री हनुमान की उपासना जीवन से हर शोक दूर रखती है। चूंकि श्री हनुमान मंगलमूर्ति भगवान शिव के अवतार भी है, यही कारण है कि संकट और शोक नाश के लिए श्री हनुमान की उपासना परंपराओं में शिव भक्ति की तरह आसान उपाय भी बताए गए हैं। मंत्र हम हनुमंताय नम।
रोग मुक्ति हेतु मंत्र। यदि प्रयासों के बावजूद भी रोगों से पीछा नहीं छुट रहा हो, डॉक्टर को बीमारी समझ में नहीं आ रही हो, दवा काम नहीं कर रही हो और किसी ने आपसे कहा है कि आपकी जन्म कुंडली में निजकृत कर्मों की वजह से शनि अनुकूल फल प्रदान नहीं कर रहा है, तो हनुमान जी की यह पूजा आपको अवश्य लाभ देगी। लहर लहर लहराए रे झंडा बजरंग बली का, बजरंग बली का झंडा, बजरंग बली का। देखो लहर लहर लहराए रे झंडा बजरंग बली का। इस झंडे में क्या क्या गुण है, बोलो क्या गुण है, कहो क्या गुण है। ये सीता का पता लगाए रे झंडा बजरंग बली का। इस झंडे में क्या क्या गुण है, बोलो क्या गुण है, कहो क्या गुण है। ये तो अक्षय को मार गिराए रे झंडा बजरंग बली का। ये तो सोने की लंका जलाए रे झंडा बजरंग बली का। देखो लक्ष्मण प्राण बचाए रे झंडा बजरंग बली का। लिखा था राम नाम वो पत्थर भी तर गए, किए राम से जो बैर जीते जी वो मर गए। बस नाम का रसपान ए इंसान किए जा, खुश होंगे हनुमान राम राम किए जा। राम नाम की धुन पे नाचे हो करके मतवाला, बजरंगी सा इस दुनिया में कोई ना देखा भाला। जो भी हनुमत में दर पे आता उसका संकट टाला। मुख में राम तन में राम जापे राम राम की माला। जहां राम का कीर्तन वही हनुमान जति हो। गोदी में गणपति को ले शिव पार्वती हो। सियाराम की कृपा से सौ साल जिए जा, खुश होंगे हनुमान राम राम किए जा। जिस पे दया श्री राम की बाका न बाल हो, उसका सहाय लखा अंजनी का लाल हो। राजपाल तू हर हाल में जयकार किए जा, खुश होंगे हनुमान राम राम किए जा।